हर सुमहिदा और आप सभी का स्वागत करते अपनी इसने इपीजोट में दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Poco के X2 के बारे में जिसे चारत फेरवरी को लॉंच कर दिया गया दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग इसी स्मार्टफोन को देखेंगे इसके प्राइस को देखेंगे और बात करेंगे क्या स्मार्टफोन इतने प्राइस पॉइंट में खरीदना एक अच्छा उप्शिन होगा या फिन नहीं उसके बारे में दोस्तो पोको X2, पोको F1 के बाद सीधा पोको X2 F2 तो आई नहीं और F के बाद X का दिस्तन्स भी बहुत ही जादा हो जाता है लेकिन कंपनी ने कहा गया या पर X Factor है कुछ भी हो दोस्तो यह जो फोन है वह वही Redmi का K30 है जो इंडिया पे X2 नाम से पोको ने लॉंच कर दिया है दोस्तो अगर पहले बात कहा जाए डिजाइन की डिजाइन बहुत ही खुब सुरद है रेर में आप लोगो ग्लास बैक मिल जाएगा गोरिला ग्लास के प्रोडेक्शिन के साथ बहुत ही खुब सुरद जेर है कोर्ड कैमर सेटप के साथ बहुत ही ग्लोसी आप लोगो डिजाइन दिखेगा फ्रॉन की बात कहाजाए तो ड्वेल पंच कूल के साथ बरी स्क्रीन आप लोगो दिखेगी अगर डिस्प्ले की बात कहाजाए तो 6.67 इंज का Full HD Plus डिस्प्ले है ये LCD डिस्प्ले है लेकिन अच्छी बात ये है कि हाँ पे आप लोगो 120 Hz की रिफ्रेस्ट मिल रहे है मतब आपको जो गेमिंग एक्स्परियंच हो ले वाला है वो बहुत ही बढ़िया होने वाली है बात करें इंटर्नल्स की तो Android 10 मिलेगा MIUI 11 की लेरिंग के साथ प्रोसेसर की बात कहाजाए तो Snapdragon 730G है दोस्तो Redmi K30 में भी 730G ही था और ये मैंने जैसे बोला Poco X2 Redmi K30 ही है यहाँ पे Snapdragon 730G है मतब आपका जो गेमिंग एक्सपरियंच होगा वो बहतरीन होगा यहाँ पे बात क्या जाए RAM की तो 6GB और RGB के 2 RAM आपशन आप लोगो मिलेगा 64GB, 128GB और 256GB की तीन स्टोरिज आपशन आप लोगो मिलेगा इस स्टोरिज को आप एक्सपांड भी कर पाओगे लेकिन यहाँ पे आप लोगो Hybrid स्लोट डिया गया है मतलब अगर आप स्टोरिज को एक्सपांड करना चाओगे तो आपको एक सिम से समझाथा करना परेगा कुछ भी हो यह जो स्टोरिज है यह UFS 2.1 है मतलब गेमिंग में सही में आप लोगो बैतरीन परफोर्मेंच दिखने को मिलेगी Liquid Coon Technology का इस्तिमाल क्या गया है मतलब आप लोगो का जो फोन है वो जल्दी गरम होगा नहीं जितना भी आप केम खेलोगे दोस्तों यहाँ पे रेर कैमरा की बात कते है तो रेर में आप लोगो 64 Megapixel का प्राइमरी कैमरा मिल जाएगा जो FPHR F1.89 के साथ आ रहा है 8 Megapixel का अल्ट्रा वाइट कैमरा मिलेगा 120 डिगरी की फिल व्ल्यू के साथ FPHR 2.2 के साथ 2 Megapixel का Macro Lens मिलेगा FPHR 2.4 के साथ और 2 Megapixel का Depth Sensor मिलेगा Quad Camera Setup है यहाँ पे अगर आप लोग व्लॉग बनाते हों तो व्लॉग मोड मिल जाएगा आप लोगो 4K वीडियो रेकॉर्डिंग मिल जाएगा और 90 FPS पे Super Slow Motion वीडियो भी आप रेकॉर्ड कर बाओगे Front की बात क्याज़ा है, Selfie की बात क्याज़ा है तो Selfie में यहाँ पे आपको Dual Camera मिलेगा 20 Plus 2 Megapixel का Dual Selfie Camera आप लोगों मिलने वाला है बात करें बैटरी के तो 4500 mAh की बैटरी है जो 27 Watt की Fast Serging को सपोर्ट करेंगी, मतलब बहुत ही बरिया Fast Serging आप लोगों मिलने वाला है कंपनी की अगर बात कहा जाए तो कंपनी ने कहा है के 100% सार्च हो जाएगा 68 मिनिट में यहाँ पे 4G, वाल्टी, वाइफाई, ब्लुटूट, USB Type-C, 3.5 mm जैक, GPS जैसी, Connectivity Options चाप लोगों मिल जाएगा साइड में आप लोगों Fingerbin Sensor मिल जाएगा साथी में जितने वचारेश जरूरत के senses है, वो सब कुछ आपको स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा बात करें प्राइस की, तो 64GV वाला जो वेरियंट है, उसका प्राइस रखा गया है 15,999 मतब 16,000 रुपे कम Flipcard पे 11 फरवरी को 12 बजे सेल है, आप लोग खरीद चकते है तो अगर बात क्या जाए, क्या ये स्मार्टफोन खरीदने लाइक है या फिर नहीं दोस्तो, Poco X2 Poco F1 बहतरीन फोन था उसी तरह Poco X2 भी एक बहतरीन फोन है बात क्या जाए, डिस्पले की बात क्या जाए, कैमरे की बात क्या जाए, बैटरीज की या फिर इंटर्निल्स की तो बहतरीन फोन है, अगर आपको एक अच्छा फोन चीए, अच्छे प्रोसेसर के साथ जहां कि आपको सब कुछ बहतर मिले अगर आपको vlog भी बनाया ना तो उसके लिए भी आपको support मिले तो बरिया एक option हो जाता है Poco का X2 जरूर 16,000, 17,000 और 20,000 में इस smartphone को खरीदा जा सकता है comment में मुझे बताए कि Poco X तो आप लोग को कैसा लगा और क्या आप लोग Poco X तो खरीदना पसंद करोगे या फिन नहीं वीडियो अच्छा लगा तो like तो करी दीजेगा आपने दोस्तों के साथ share भी कीजेगा हमारे चैनल में पहली बार आया तो हमारे चैनल को subscribe करके उस bell icon को भी दबा दीजेगा क्योंकि अभी आपको हमारी notification बिलती रहेगी दोस्तों आज के लिए इतना ही जैहिन वारत माता की जै